जैसी क्रेशना स्वागत है आपका हुंसास इजिक कई में दिवाली की साफ सफाहीत हो गई अब दिवाली की तैयारिया चालो करते हैं ज्यादा दिन बजे नहीं है आज मैं आपके लिए दिवाली की एक राइसी पले क्याइं परे बनेगी बिल्कुल दो से तीन छोड़ी चम इक परप एन यह यह अनों नहीं कोया सब्सके परस निदके लिनके अनुदर को आपके राइए चूर्णी में दोनीवाली फाई यह चे आप यह जाए आपके अगे श्चेया उचाहलें प्रटाइ नीले चान के आपको चला जाल दा में क Works में 2-4-5 कःए में अच्छे क्रिस्पी होते जाएंगे थोड़े सिकुड भी जाएंगे अब इस स्टेश में इसको मिक्स करते हैं थ्यान रखना है कि बहुत जुल्दी टूट जाते हैं तो इनको अराम से बड़े ही प्यार से उपनीचे करके मिक्स करते हैं दिख रहा होगा आपको यह थोड़ इसको थोड़ा सा फैला लेंगे ताकि यह खुद के मॉश्चेर में सौफ ना हो जाए अब यहां कड़ाई में फिर से हम दो से तीन चोटी चमच तेल ले लेंगे बस इतना ही तेल काफी है इसके लिए इसमें देल लेंगे आधी कटोरी या वन फोर्द कप के बरावर मुं हो जाए तो थोड़ा भी मॉश्चेर रहा ना इसमें ताका मीचर खराब हो सकता है लाउं टम के लिए नहीं चलेगा अब इसमें लेंगे आध दस गाजी और 15-20 किश्मिश यह हम इसमें डाल देंगे अब अच्छे से भून लें तो इसको लेका था चलाते रहना ताकि यह जलेना अच्छे से इकोली भून जाए अब अब इसमें डालेंगे 15-20 करी पत्ते यह नहीं की मीठी निंगे पत्ते और एकदम ताजे लेना तो और अच्छी कुश्च भूएगी जो मैंने लिए है यह मेरे किचन गार्डन के ही है तो यह दो के अच्छी से पोष्ण और फ क्योंकि जब चीज अच्छी दिखेंगे तभी ताफिस यह बनाऊगी तो इसमें एक चोटी चमच जीरा और एक चोटी चमच सोंफ थोड़ा सा तरदरा कूटी अथा में उसको भी डाल देंगे हलका सा भून लेना और अधी चोटी चमच दाल देंगे हींग चिरूर डालन पाउड़ी पाउड़ा या फिर एक चोटी चमच इसको अच्छी से भून देना ज्यादा देर मत भूना नहीं तरह जल सकते हैं तुरंत हम इसमें डाल देंगे पोहे बाकी की मसाले हम बाद में डालेंगे अभी डाल दोगे ना मसाले तो बसकता हूँ जल जाए पोहे बाना मिक्स करने में नहीं तरहीं टूट सकते हैं इस बात का ध्यान रखना तो लीजिए इसमें अच्छी से कलर आ गया है दिखरें ना बिल्कुल कलर फुल से तो इसमें हमारे हो चुके है रेडी अब गेस कोम कर देंगे बन और इसको अच्छी से दो चरबर और और मिक्स पावडर या फिर अपने अंसा डालते पर इतना पहुत तीखा चाहिए मैंने थोड़ा कम ही डाला है अब इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स अब यह मिक्चर आपके रेडी है अल्मोस्ट इसमें में एक चीज और डालेंगे जिससे बनेंगे सिल्पर टेस्टी और बिना अगर पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मज भी लिएगा प्लीज प्लीज जरो से सब्स्राइब कर लेना अगर आप चैनल पर नए है तो इसलिए में पास पर कॉन फ्लेक्स रखेते हैं पचास ग्राम के करीब यानि के डेढ़ कप तो यह हम निकाल लेंगे तो यह आप कप से नापोगी तो एक से देढ़ कप है इसमें आधी चोटी चमाश चाट मसाला अधी चोटी चमाश अचूर पाउडर थोड़ा सब्स्राइब कर देंगे मिक्स आप अधी चोटी चमाश लाट पीच पाउडर अब इस कॉन फ्लेक्स को हम डाल देंगे अपने पोहे में तहना इजी से अंक्रेडियम्स बिना ओयल की यूज किये हुए तो इससे अपके जो मिक्षे रहना सूपर टेस्टी बनेगे अगर आपको कॉन वाले पोहे आते मार्केट में वह मिल जाए ता आप वह ओयल में फ्राइब करके भी डाल सकते हो अगर अगर नहीं खाना है ता जल्दी खतम भी हो जाते हैं तो चुट चुटी भूको या टी टाइम स्टेक्स में आप इसको आराम से बना कर खा सकते हैं और खासकर कम ओयल खाना है किसी को या फिर जल्दी ऑप्शन चूज करना उसके लिए बहुत ही अच्छा अप्शन है ऐसा नहीं है कि जो हैल्दी या कम ओयल खाना उसी के लिए अच्छा ही है जो खाएगा उससे भी पसंद आएगा यह और हाँ पेट की भी बल्ले बल्ले हो जाएगी क्योंकि इसको खाने के बाद हैवी नहीं लगेगा आपको तो एक बार ट्राय जरूर करिएगा